गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आज हम सुनने वाले हैं एक और नई हैप्पीनेस की कहानी। प्यारे बच्चों, कभी-कभी हमें ऐसे लगता है मेरे अकेले करने से इतना बड़ा बदलाव कैसे आएगा। मान लीजिए हमारे घर के आसपास बहुत सारे लोग कूड़ा ऐसे ही फेंक जाते हैं और हम हर रोज उनको कूड़ा फेंकते हुए देखते हैं और हमें भी लगता है कि मेरे मना करने से या मेरे बार-बार उनको टोकने से क्या फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि इतने सारे लोग कूड़ा फेंकते हैं, मेरे अकेले की कोशिश करने से क्या हो जाएगा। और हम सब यही बातें सोच के कोशिश करते ही नहीं हैं, क्योंकि हमें लगता है ये बहुत बड़ा काम है, एक व्यक्ति के करने से नहीं होगा। आइए आज हम सुनते हैं हैप्पीनेस कहानी फ़र्क तो पड़ता है। और इस कहानी में क्या होता है आइए जानते हैं। शास्त्री जी गांव के मुखिया थे जो समुद्र के किनारे रहते थे। एक प्राथमिक विद्यालय, एक अस्पताल और सड़क किनारे एक छोटा सा डाकखाना। सरकारी सुविधाओं के नाम पर कुल मिलाकर इतना ही गांव को हासिल था। मुखिया होने के नाते शास्त्री जी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास था, लेकिन लोग इतनी शिकायत करते थे, इतनी शिकायत करते थे कि उनको सुनकर वो बेचैन हो जाते थे। जब भी पंचायत घर में लोग इकट्ठा होते तो सुनने में आता, अरे किस किस बात का सुधार किया जाए, कितनी सारी शिकायतें आप लोग करते हैं, कहाँ से शुरू करें, किस किस की मदद करें, सभी यहाँ पर दुखी हैं। कुछ ऐसी ही सोच में वह समुद्र के किनारे टहल रहे थे कि उनकी नज़र समुद्र के किनारे तड़पती मछलियों पर पड़ी। आसपास कुछ गांव के लड़के भी खेल रहे थे। शास्त्री जी ने देखा कि उनमें से एक लड़का सुभाष एक एक करके मछलियों को उठाकर समुद्र में फेंक रहा है। तभी अचानक से समुद्र में एक बड़ी सी लहर आई और बहुत सारी और मछलियों को किनारे पर छोड़कर चली गई। सुभाष बिना विचलित हुए पहले की तरह मछलियों को उठा उठाकर समुद्र में फेंकता रहा। सुभाष के साथ आए उसके मित्र भी उसे देख रहे थे। उनमें से रमेश ने उससे पूछा, तुम एक एक करके मछलियां समुद्र में क्यों फेंक रहे हो? ऐसा करने से क्या फर्क पड़ेगा? तुम कितनी मछलियों की जान बचा पाओगे भला? सुभाष ने आत्मविश्वास भरे स्वर में जवाब दिया, जिस मछली को मैं समुद्र में फेंक रहा हूँ उसे तो फर्क पड़ेगा ही ना। ऐसा कहने के साथ ही उसने एक और मछली उठाई और रमेश के हाथ में दे दी। रमेश ने अपने हाथ में उस तड़पती मछली को देखा और फौरन उसे समुद्र में फेंक दिया। यह देखकर बाकी मित्रों ने भी मछलियां उठाई और समुद्र में फेंकना शुरू कर दिया। सभी मिलकर कह रहे थे, इन पर फर्क पड़ता है। उधर शास्त्री जी चुपचाप खड़े देख रहे थे, जैसे उनको अपनी समस्या का समाधान मिल गया हो। प्यारे बच्चों, यहीं पर हमारी कहानी फर्क तो पड़ता है समाप्त हो जाती है। अब कहानी को सुनने के बाद आपसे कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, इनको ध्यान से सुनिए और इनके जवाब के बारे में सोचिए। आपको क्या लगता है, शास्त्री जी को अपनी समस्या का समाधान कैसे मिला और किस तरह से मिला? प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी किसी काम को करने की पहल की है जो कोई भी नहीं कर रहा था? अगर आपने भी ऐसा किया है तो उदाहरण देकर हमें बताइए।
उन कार्यों के बारे में सोचिए जो आपको लगता है कोई नहीं कर रहा, परंतु अगर किया जाए तो उतने भी कठिन काम नहीं है वो सभी। उदाहरण के लिए बाहर रोड पर कई पौधे लगे हैं जो सूख रहे हैं क्योंकि कोई पानी नहीं दे रहा। पास के पार्क के गेट में नुकीला लोहा निकला है जो आने जाने वाले लोगों को परेशान कर रहा है, लेकिन कोई भी उसे नहीं देख रहा या उसके बारे में नहीं सोच रहा। इस तरह के कोई और कार्य आपने अपने आसपास देखे हैं तो उनके बारे में हमें जरूर बताइए। आपको क्या लगता है, अगर हम कोशिश करते हैं तो फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता? इसके बारे में सोचिए और हमें ज़रूर बताइए। आज की इस कहानी में बस इतना ही। इस कहानी को अपने परिवार के सदस्यों के साथ जरूर साझा कीजिए और उनसे भी आप इन सवालों पर बातचीत कर सकते हैं और सभी सवालों के बारे में सोचने के बाद मुझे इनके उत्तर जरूर साझा कीजिए। मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ, तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, खुश होकर कोई ना कोई नया काम जरूर करते रहिए, क्योंकि फ़र्क तो पड़ता है भैया। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।